हलो मिना नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग संवहन और गशनमुक्ति तक दियू हूँ पिछले 34 साल से मैं साइकेटरी की प्रैक्टिस कर रहा हूं अकोला में अभी भी हमारे देश में बहुत सारी अंद्रशद्धाय हैं लोगों को यह पचाने में कटी हो जाता है कि वह मानसिक बीमारी है करके उनको लगता कि नहीं है कि नहीं कुछ भी बाहर कायकिया हूँ बूत ने पचड़ा हूआ है और पर वह बाहर ले जाते दरगे के उपर को पानी पिला था वो निम्मू काटके देगा फिर चिर की उपर निम्मू भोड़ेगा या निम्मू डालेंगा आके खराब कर देगा वह उसको मारेगा बहुत ज्यादा मारेगा थाकि निकल जाएंगा तरह से काफी सारे लोग बुआ बाजी के पास में, बुआ महाराज के पास में जाते रहते हैं और वहाँ उनका इलाज करते रहते हैं अभी हमारे यहाई अकोला के करीपुरी तो किलोमेटर दूर एक सैला नी करके है गाउ, वहाँ दरगा है और दरगा के उपर काफी सारे लोग अपने पेशन को लेके रहते हैं आजुबाजु में दरगा के जोपड़ी में रह रहे हैं उनका यह विश्वास है कि दरगा में जाएंगे और सैलानी बाबा के पाँच हुएंगे वहाँ उनको मननत मागेंगे तो उनकी बिमारी अच्छे हो जाएगे वहाँ वाँ वाइलन्ट होते है तो उनको चेन डाली हुए हाथ में हतकड़ी है पेर में बेड़ी है और वहां रह रहे हैं कितने सारे महराज जो है वो करणे निकालने वाले उनके पास में लोग जाते रहते हैं हाँ अभी ऐसा कुछ भी नहीं है मतलब कि भ्हुल मूने या प्रोनिमा रहते हैं फुल मूने या अमस अमसे रहते हैं मतलब लेक अभी फिर से लेते हैं हां तो लोग अभी ऐसा लगता है कि जब फूल मुंडे रहता है मतलब पुर्णिमा पुलते हैं उसको पुर्णिमा यहां न्यू मुंडे रहता है अभी नहीं है बाहर का कुछ नहीं रहता है आज भी लोग साइकेटिस के पास में आने के लिए डरते हैं उनको लगता है कि नहीं बीमारी बाहर की है और डरते दुसरा है कि वही नहीं है यह पागल हो गया तो लोग क्या कहें कि काफी सारी बीमारिया मतलब जेनरल पेक्टिशनर के पास में जाने वाली जो लोôi ए है अपने फैमिली फिजीशन के पास में जाने वाली जोग है उसमें से 25 से 75 परदिशन लोगों lightning तो इसु साइकॉलोजिकल बीमार रहे ते उनको डवा की जडोध रहती है। ना उनको प्लैसिब हो देते हैं उनके दॉक्टर काफी थे और काफी लोगों को क्लेस दुप रह दिपरेशन हैं और वह उनको फिर कूछी दवा देते हैं और वह अच्छे हो जाते है ваши वो ये-दी-्के निहारा मनोभिकर तक्ये के पास में जाते है लंदूरमय एक्षस defending के पास में जाते है Jude कि की मेरई भेज easy my brain में Crypto va 500 da jcक होतार जुष्लमनोटा यही मुझ जाते हैं त्यकुमे करूलम में जुडर का संतुलन होता यह लड़का था उसको बाहर का किया होगा है करके वो कोई महाराज के पास में लेके गए और वो महाराज जो था उसमें कपुर रहता है कपुर वो हाथ के उपर रखा ऐसा पुरा और जलाया और उसको रखने दिया तो उसका पुरा हाथ जल गया और इतना बड़ा इसमें खड़ फिर गिर गया जहां उसके हड़ी दिखने लगी इतना जादा हो गbesος हुग हेद्जै और उसके लिग्यam सो बखिऑ था ago उसने चार दिन से काना निए खॉ रहा था उसके हालत तो इतनी गंबिर ती यह कमर ए인데요 मालूम नहीं और तबीवे बोल रहे हैं कि नहीं नहीं यह तो बाहर कही है वह बाबा उनको छोड़ने को तैयर नहीं था मगर किसी ने कुछ बोल दिया कि नहीं आप डॉक्टर का इलाज करो करके वह मेरे पास में लेकर आए इसलिक काफी सारी बीमारी है छोटी बीमारी होंगी तो डॉक्टर के पास में साइकेडियों के पास में आते नहीं चिंदार हो गया है फिर बार बार हाथ दोने की बीमारी है वो भी हमारे पास में आते नहीं को लगता है कि उन्हें पागल कहेंगे लोग या फिर फोबिया है डर लगता है बाहर जाने का डर, हार्ट अटाइक आने का डर, लोगों के पास में जाके बात करने का डर, लोगों से मिलने का डर, रस्तापार करने का डर, स्टेज पर जाने का डर, या अकेले घर में रहने का डर, उचाई पर जाने का डर, ऐसे काफी सारे हैं, तो वो हमारे उसमें मांसिक कुछ तभी होता है। कोई टेंशन आता है उसके विएसे फेडा ही। वो फिड मतलब ब्रेन की ने रहती। वो फॉंक्शनल फिट रहती है। उसमें कोई खराभी ने रहती। तो वो भी है। तो ऐसे काफी सारी बीमारियां इधी डॉक्टर के पास में जाते हैं, तो उनका इलाज अच्छा होंगा, तो मेरा ऐसा सब को कहना है कि यह जो अंदश्रद्धा लोगों के मन में हैं, वो निकालनी चाहिए, लोगों को यह मालूम होना चाहिए कि नहीं, यह सम बीमारिया भी अच्छी हो सकती है, काफी अच्छी अच्छी दवाईया भी निकले हुई है, अच्छे मांसव चाह रहे हैं, मतलब साइकोथेरेपी से, नहीं ने तरी के साइकोथेरेपी हम करते रहते हैं, तो उनसे उनको एक नया डुष्ट्रिकोन मिलता है जीवन केने का, एक नया मिलता है देखने का उसमें वो अच्छे हो जाते हैं और दवाई भी उनकी साहयता करती है तो जरूर कीजेगा कि आपके आज़ू-बाज़ू में ऐसे कुछ लोग होंगे कि जिनको सब तरह की जाच करने के बाद में भी कुछ मिलता नहीं है सब तरह की जाच किया मगर बीमारी है समझ जाना कि उसको साइकोलोजीकल बीमारी है तो उसका इला जरूर साइकेटर्स के पास में करवाएगा ये वीडियो आप ज़रूर शेयर करो आपके Facebook ग्रूप के उपर WhatsApp के उपर आप अलग-अलग ग्रूप से शेयर करो ताकि लोगों कुछ आनका नहीं होंगी हमारा मीशन है कि विसंद मुक्त भारत और सब के लिए मानसीक स्वास्त हर विक्ति को शक्तिशाली बनाना है उसमें आपका हाथ लगेगा थैंक यू वेरी मच ज़रू सब्सक्राइब करो मिलते हैं